जब भी कोई एम्प्लॉय किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है, चाहे वो ब्लू कॉलर एम्प्लॉय हो, चाहे वो वाइट कॉलर एम्प्लॉय हो, या फिर वो अनस्किल्ड एम्प्लॉय हो, या फिर स्किल्ड एम्प्लॉय हो, प्रोफेशनल हो, मैनेजमेंट पोजीशन पे हो, तो उसके उसकी जॉब को परफॉर्म करने के लिए उसको एक फिक्स अमाउंट जो है वो पे किया जाता है, मनी पे किया जाता है। तो उसी को हम वेज या फिर सैलरी कहते हैं। तो वेज कब कहलाता है? देखिए, जब आप किसी अनस्किल्ड एम्प्लॉय को, यानी कि जो लेबर पोजीशन पे होते हैं, वर्कर्स होते हैं, उनको जब आप पेमेंट करते हो आवरली बेसिस पे या फिर जो है उनको वीकली बेसिस पे आप जो है उनको पे करते हो, तो उसको हम वेज कहते हैं। वहीं पे जब आप किसी एम्प्लॉय को मंथली बेसिस पे जो है पीरियोडिकली आप पेमेंट करते हो पैसे उसकी सर्विसेज के लिए, उसकी जॉब के लिए, तो वो चीज़ सैलरी कहलाती है। इतना सही डिफरेंस। वेज और सैलरी दोनों ही एक ही चीज़ है कि मॉनेटरी Benefit आप जो है एम्प्लॉयज़ को दे रहे हो, लेकिन आप किस टाइप के एम्प्लॉयज़ को दे रहे हो उसके अकॉर्डिंग जो है वो डिफरेंस हो जाता है। अगर आप अनस्किल्ड एम्प्लॉय को, लेबर को जो है आप आवरली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे, डेली बेसिस पे देते हो तो वो वेज कहलाता है। जैसे कि आप देखते होंगे कि जो घर बनाते हैं, लेबर होते हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, तो उनको जो है आप कितने घंटे काम किया आपने या फिर कितने दिन काम किया, उसके अकॉर्डिंग उनको जो है पेमेंट कर दिया जाता है। लेकिन आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाओगे, इंस्टीट्यूशन में जाओगे या फिर गवर्नमेंट ऑफिस में देखिए, तो वहाँ पर जो है वो रिक्रूटमेंट होता है, तो वहाँ पर जो एम्प्लॉय होते हैं उनको हर महीने सैलरी मिलती है, हर महीने जो है उनको एक फिक्स अमाउंट दिया जाता है, तो उसको हम सैलरी कहते हैं। तो वेज क्या हो गया? Wage is a fixed regular payment earn for work और service typically paid on a daily और वीकली बेसिस। तो वेज और सैलरी इंटरचेंजेबली हम ये यूज़ करते हैं। तो नॉर्मली वेज क्या हो गया कि जब आप किसी अनस्किल्ड लेबर को जो है, ब्लू कॉलर एम्प्लॉय को जो है आप आवरली बेसिस पे, डेली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे पेमेंट करते हो, तो उस चीज़ को हम वेज कहते हैं। तो अब ये जो वेज है ये तीन टाइप का होता है। एक होता है मिनिमम वेज। मिनिमम वेज क्या होता है यहाँ पे कि मिनिमम वेज एक्ट 1948 है बना हुआ है। उस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या है कि इस जो गवर्नमेंट है या फिर स्टेट गवर्नमेंट है उसको फिक्स करना पड़ता है कि कम से कम इतना तो आवरली या डेली बेसिस पे एम्प्लॉय को मिलना चाहिए। यानी कि अगर कोई लेबर, कोई वर्कर काम करता है किसी ऑर्गेनाइजेशन में, तो वहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट या फिर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो फिक्स कर देते हैं कि एटलीस्ट मिनिमम तो इतना पर आवर या फिर मिनिमम इतना पर डे जो है एम्प्लॉय को दिया जाना चाहिए, तो वो मिनिमम वेज होता है। क्लियर। तो जैसे कि सपोज कि स्टेट गवर्नमेंट ने फिक्स कर दिया कि कम से कम पाँच सौ रुपये पर आवर जो है एम्प्लॉय को मिलना चाहिए अगर कोई एम्प्लॉय काम करता है, या फिर कोई घर बनाने वाला लेबर है तो वो लेबर को कम से कम एक दिन का पाँच सौ रुपये उसको देना ही चाहिए। तो ये मिनिमम वेज हो गया। तो मिनिमम वेज एक्ट 1948 बना है। नॉर्मली ये एक्ट जो है वो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में एप्लीकेबल होता है जहाँ पर एक हज़ार से ज़्यादा एम्प्लॉयज़ काम कर रहे होते हैं। क्लियर। तो मिनिमम वेज, मिनिमम वेज यानी कि कम से कम इतना तो मिलना है। वहीं पे जो दूसरा होता है वो फेयर वेजेस होता है। फेयर वेजेस क्या होता है कि भाई देखिए नॉर्मली जो है हर साल इन्फ्लेशन बढ़ रहा होता है, यानी कि प्राइसेस बढ़ होती है, महंगाई बढ़ रही होती है, मार्केट में चेंजेस होते रहते हैं। तो जब आप मार्केट में जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसको देखते हुए जब आप मिनिमम वेज से ज़्यादा वेज देते हैं आप एम्प्लॉय को जिससे कि वो जो मार्केट में महंगाई है उसको झेल सके, तो उसको हम फेयर Wage कहते हैं। यानी कि मिनिमम Wage हो गया है कि चार सौ रुपये मिनिमम Wage आपको देना ही देना है, लेकिन मार्केट में महंगाई ज़्यादा हो गई है तो उसके अकॉर्डिंग आप, आप क्या करते हो कि चार सौ की जगह पाँच सौ रुपये पर, पर डे के हिसाब से जो पेमेंट कर देते हो, तो वो चीज़ फेयर Wage कहलाती है। यानी कि मार्केट में जितनी महंगाई है उसके हिसाब से आप जो है उसको पैसा दे रहे हो जिससे कि वो अपना खाना पीना रहन सहन सही तरीके से कर सके। वहीं पर जो तीसरा Wage है that is living wage, more than fair wage. यहाँ पे क्या है कि आपको इतना ज़्यादा पैसा मिल रहा है कि आप तो सही तरीके से जी भी ले रहे हो, साथ ही साथ लग्जीरियस लाइफ यानी कि कार, घर, आप इन सब चीज़ों को भी परचेज करके अपनी लाइफ को एक अच्छे तरीके से जी सकते हो। आप कहीं पे बाहर टूर करने चले गए तो लिविंग Wage कहलाता है। क्लियर। तो मिनिमम Wage होता है कि कम से कम आपको इतना देना है कि इंसान जो है खा सके पी सके। फेयर Wage यानी कि जो महंगाई धीरे धीरे बढ़े उसके हिसाब से आप जो है मिनिमम Wage को इंक्रीज करते जाते हो। और लिविंग Wage यानी कि आप इतना अमाउंट पा रहे हो कि आप जो है लग्जीरियस लाइफ भी जी सकते हो। तो ये तीन टाइप के Wage होते हैं। नेक्स्ट है सैलरी। देखिए सैलरी भी क्या है, एक तरीके का Wage ही है, यानी कि एक तरीके का मॉनेटरी पेमेंट है यहाँ पर जो कि एम्प्लॉयज़ को उनके जॉब करने के लिए जो है दिया जाता है। लेकिन Wage और सैलरी में एक माइनस से डिफरेंस है। Wage क्या है, वो आवरली बेसिस पे होता है या फिर वीकली बेसिस पे होता है, यानी कि वहाँ पे आपने कितने घंटे काम किया फिर कितना आपने प्रोडक्शन किया उसके हिसाब से आपको जो है पेमेंट कर दिया जाता है। लेकिन सैलरी क्या होता है, ये मंथली बेसिस होता है या फिर ईयरली बेसिस भी आप इसको कह सकते हो। मंथली बेसिस यानी कि आपको एक महीने के लिए Monday to Friday, Monday to Saturday जो है आना है आपको, एक महीने के लिए आप आ गए तो आपको जो है एक फिक्स अमाउंट तीस हज़ार रुपये चालीस हज़ार रुपये आपको मिल जाना है। क्लियर। तो दैट इज़ सैलरी. तो सैलरी क्या हो गया, a fixed amount of money paid to someone for the work the person is employed to do. तो जिस काम को करने के लिए आपको एम्प्लॉयमेंट किया गया है वो आप जो है काम करते हो, पूरे महीने जब आप काम कर लेते हो तो पूरे महीने के जो है आपको एक साथ जो है मंथ एंड तक आपको सैलरी अकाउंट में क्रेडिट हो जाती है। तो सैलरी क्या है, एक अमाउंट ऑफ मनी है जो कि आपको मंथली बेसिस पे फिर ईयरली बेसिस पे आपको दिया जाता है। तो नॉर्मली ये जो सैलरी होती है वो मैनेजमेंट लेवल पे या फिर जो प्रोफेशनल पोजीशंस पे होते हैं उनको दी जाती है। आप देखिए कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हो गए या फिर प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस पे जो प्रोफेशनल या मैनेजमेंट पोजीशन पे होते हैं उनको जो है पर मंथ बेसिस जो है उनको सैलरी दी जाती है। वहीं पे अगर आप लोअर लेवल पे जाओगे तो जो लेबर होते हैं, वर्कर्स होते हैं, उनको आवरली बेसिस पे, पर डे के बेसिस पे, फिर वीकली बेसिस पे जो है उनको पेमेंट किया जाता है, तो उसको Wage कहते हैं। तो Wage और सैलरी में बस इतना ही डिफरेंस है कि यहाँ पे क्या होता है कि Wage में कि आपको लेबर लेबर कैटेगरी के जो ब्लू कॉलर के एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको दिया जाता है, और जो सैलरी होती है वो वाइट कॉलर एम्प्लॉय यानी कि जो प्रोफेशनल या फिर मैनेजमेंट पोजीशन पे होते हैं उनको जो दिया जाता है वो सैलरी होती है। जो Wage है वो वीकली बेसिस पे, आवरली बेसिस पे दिया जाता है, वहीं पे सैलरी जो है वो आपको मंथली बेसिस पे दिया जाता है। ये जो है माइनस डिफरेंस है।
compensation मतलब कि आप जब कहीं पे किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं तो आपको क्या बेनिफिट्स मिलता है, वो आपकी सैलरी हो सकती है, वो आपका इंसेंटिव्स हो सकता है, वो आपके डिफरेंट अलाउंसेज हो सकते हैं, वो आपके फ्रिंज Benefit हो सकते हैं। तो compensation किसी भी रूप में हो सकता है। तो compensation refers to a wide range of financial and non financial rewards given to employees for their service rendered to the organisation. यानी कि कोई भी एम्प्लॉय जो भी सर्विसेज ऑर्गेनाइजेशन के लिए देता है उसके बदले जो भी फाइनेंशियल या नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स एम्प्लॉय को दिए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, उसी को क्या कहते हैं, compensation कहते हैं। वो आपकी सैलरी भी हो सकती है, वो आपको इंसेंटिव भी हो सकता है, वो आपका बोनस भी हो सकता है, वो आपको एम्प्लॉय Benefit है जो फ्रिंज Benefit होता है उसके रूप में हो सकता है। किसी न किसी तरीके से आपको फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स आपके सर्विस के बदले ऑर्गेनाइजेशन से मिलता है, तो वही चीज़ compensation कहलाती है। It is paid in the form of wages, salary and employee benefit such as paid vacation, insurance, maternity leave, free travelling facility, retirement benefit etcetera. तो ये जो है compensation कैसे दिया जाता है, आपकी वेजेज या सैलरी जो मिलती है आपको वो compensation हो गया। जो फ्रिंज Benefit मिलते हैं कि आपको गाड़ी मिल गई, डी ए डी ए ये सब मिल गया, वो आपका compensation हो गया। पेड वैकेशन यानी कि आप छुट्टियों पे जा रहे हो उसका बस सारा खर्चा ऑर्गेनाइजेशन ले रही है, ये भी एक तरीके का compensation हो गया। इंश्योरेंस आपको कंपनी की तरफ से मिल रहा है, वो भी compensation हो गया। मैटरनिटी लीव यानी कि आपको जो है प्रेगनेंसी लीव मिल जा रही है, उस टाइम ड्यूरेशन पे आप जा रहे हो, आपकी सैलरी नहीं कटेगी, आपकी सैलरी मिलेगी, बेसिक सैलरी हो जो होता है बेसिक वो आपको मिलेगा, that is compensation. Free travelling facility आपको दे रहे हैं कि कहीं भी आप ट्रैवल करोगे फ्री में मिलेगा, तो that is compensation. तो ये compensation किसी भी तरीके से फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड हो सकता है, तो जो कि एम्प्लॉय की सर्विस के लिए उसको दिया जाता है। तो ऑब्जेक्टिव एक फंक्शन की बात करें कि फंक्शन ऑफ compensation क्या है, क्यों दिया जा रहा है, होगा कि अट्रैक्टिंग हाई स्किल्ड एम्प्लॉयज़। अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का compensation अच्छा है, वहाँ पे फाइनेंशियल नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स अच्छे हैं, तो वहाँ पे एम्प्लॉयज़ आने की चाहत रखेंगे। इंप्रूव एफिशिएंसी, एफिशिएंसी जो भी एम्प्लॉय होगी उनकी एफिशिएंसी को इंप्रूव करेगा। इस्टेब्लिश इक्विटी, इक्विटी इस्टेब्लिश होगा। इंक्रीज वर्कर एफिशिएंसी, वर्कर्स की एफिशिएंसी काम करने की बढ़ेगी, कम टाइम में ज़्यादा काम करेंगे। अवॉइड कॉन्फ्लिक्ट, जो भी कॉन्फ्लिक्ट होते हैं वो हट जाता है एम्प्लॉय के मन से, माइंड से। लीगल कॉम्प्लियंस यानी कि बहुत सारे लीगल रूल्स होते हैं जिसको फॉलो करना होता है, जो कि मिनिमम बेसिक सैलरी हो गया, मिनिमम वेजेज एक्ट हो गया, उन सारी चीज़ों को फॉलो करना पड़ता है, उसको भी ये लीगल कॉम्प्लियंस को फॉलो करता है। Encourage healthy competition, healthy competition employee के बीच में जो है इंप्रूव होता है, बनता है कि हाँ अगर हम अच्छा परफॉर्म करेंगे तो हमारी सैलरी हमें अच्छे compensation मिलेगा, तो लोग आपस में कम्पीट करते हैं कि मैं उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करूँगा जिससे कि मुझे अवार्ड मिले, मुझे ज़्यादा compensation या रिवॉर्ड मिले। तो इंकरेज हेल्दी कंपटीशन। वहीं पर रिटेनिंग एम्प्लॉय, एम्प्लॉय को रिटेन करने में भी compensation हम जो है अच्छा रोल निभाता है, क्योंकि जिसकी भी compensation प्लान अच्छे होंगे, जिसका भी रिवॉर्ड सिस्टम अच्छा होगा, वहाँ पे एम्प्लॉय रुकना चाहेगा, वहाँ पे एम्प्लॉय काम करना चाहेगा। तो ये compensation के ऑब्जेक्टिव या फंक्शन हो गए compensation के। अब बात कर लें next topic, component of compensation, यानी कि compensation के क्या-क्या कंपोनेंट होते हैं, compensation में क्या-क्या चीज़ें दी जा सकती हैं, यानी कि जो फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल रिवॉर्ड्स होती हैं एम्प्लॉय के सर्विस के बदले जो दिया जाता है उसमें क्या-क्या दिया जा सकता है। देखिए तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ कि जो बेसिक पे होती है, बेसिक सैलरी होती है, वो तो दी ही दी जाती है। साथ ही साथ उसके अलावा आप इंसेंटिव, बोनस पे, बोनस अमाउंट दे सकते हैं, फ्रिंज बेनिफिट्स दे सकते हैं। तो अलग-अलग चीज़ें देखते वही सारी चीज़ें क्या होती है, compensation के कंपोनेंट होते हैं। तो बेसिक सैलरी जो कि सीनियरिटी या रैंक के हिसाब से अलग-अलग होती है, जो आप देते हैं ना ग्रेड पे। इंसेंटिव्स होते हैं जो कि परफॉर्मेंस पे डिपेंड करती है, जिसकी परफॉर्मेंस जैसी रहेगी उसके हिसाब से उसको इंसेंटिव्स ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से मिलता है। बोनस मिल जाता है जैसे कि ऑर्गेनाइजेशन की सेल अच्छी हुई है, फिर दिवाली बोनस हो गया, होली बोनस हो गया, वहाँ पे आपको हो सकता है। एम्प्लॉय बेनिफिट्स यानी कि जो फ्रिंज बेनिफिट्स होते हैं, T A, D A, retirement benefit, health benefit, gratuity, pension, security, इन टाइप के अलग-अलग बेनिफिट जो है, अ, अपार्ट फ्रॉम बेसिक सैलरी, यानी कि बेसिक सैलरी के अलावा जो अलग अलग Benefit मिल जाते हैं एम्प्लॉय की सर्विस के लिए, वो चीज़ें एम्प्लॉय Benefit कहलाती है। प्रोविडेंट फंड जो कि मिलता है एक तरीके से, जहाँ पे एम्प्लॉय पैसा खर्च करता है और एम्प्लॉय जो है इन्वेस्ट करता है और उतना ही सेम अमाउंट में ऑर्गेनाइजेशन भी इन्वेस्ट करती है और फिर एम्प्लॉय को वो एक लमसम अमाउंट जो है वहाँ पे मिल जाता है। प्रोविडेंट फंड ये भी क्या है, compensation का पार्ट होता है। ओवर टाइम पे, यानी कि अगर आपसे एक एक्स्ट्रा टाइम वर्क करवाया जा रहा है तो उसके लिए भी आपको जो है पैसा मिलता है, तो that is also a part of compensation. Allowance जैसे कि D A, T H R A, T A, children education allowance, medical allowance, city compensatory allowance, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको मिलती हैं। तो अलाउंस में डी एन एस अलाउंस हो गया, हाउस रेंट अलाउंस हो गया, ट्रैवलिंग अलाउंस हो गया, यानी कि आपको अलग अलग पर्पज़ के लिए भी अलाउंस दिया जाता है, उसके बदले आपको जो है पैसा दिया जाता है। कि ट्रैवलिंग अलाउंस जैसे कि आपने ऑर्गेनाइजेशन के पर्पज़ से कहीं पर ट्रैवल किया तो उसके बदले जो भी खर्चा आया होगा ट्रैवलिंग वो आपको मिल जाएगा। चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस दिया जाता है अच्छे ऑर्गेनाइजेशन में, जहाँ पे आपके अगर दो बच्चे हैं तो दोनों के बच्चों की एजुकेशन के जो भी खर्चे होंगे वो ऑर्गेनाइजेशन जो है वेयर करेगी। तो इस तरीके से डिफरेंट टाइप के अलाउंस भी होते हैं। देखिए compensation नॉर्मली ये जो आप देख रहे हैं सामने basic salary, incentive, bonus, employee benefit, PF, over time allowance, ये या तो अच्छी कंपनी होगी, ब्रांडेड कंपनी होगी, या फिर एमएनसीज होंगी, या फिर गवर्नमेंट में ही ये नॉर्मली मिलते हैं। यानी अगर आप प्राइवेट जॉब में, अगर आप यहाँ पे नॉर्मली जो प्राइवेट जॉब होता है वहाँ पे आप देखेंगे तो वहाँ पे क्या होता है, एक बेसिक पे आपको एक लमसम अमाउंट बताया जाएगी, तीस हज़ार सैलरी होगी, पच्चीस हज़ार सैलरी होगी, आपको बाइफरकेट वहाँ पे नहीं कहता है, इकट्ठा तीस हज़ार इन हैंड, थर्टी थाउजेंड आपको इन हैंड मिलेगा। वहाँ पे basic salary, bonus, employee benefit सब कुछ उसी में इंक्लूड होगा, आपको कोई अलग से वहाँ पे नहीं बताया जाता है। लेकिन अगर आप एमएनसीज में जाते हो या फिर आप गवर्नमेंट कंपनीज में जाते हो तो वहाँ पे आपको इस तरीके से बाइफरकेट करके आपको अलग अलग Benefit इंक्लूड करके आपको अच्छी खासा अमाउंट वहाँ पे दिया जाता है। तो बेसिक सैलरी अलग होगी, एम्प्लॉय बेनिफिट्स अलग से मेंशन किया जाएगा, अलाउंसेज जो भी मिलेंगे वो अलग से मिलती हैं, D A, H R A, T A ये सब आपके बेसिक सैलरी के ऊपर डिपेंड करती हैं। तो कुछ परसेंटेज बेसिक सैलरी का D A, H R A, T A इस तरीके से आपको दिया जाता है। तो ये Component of Compensation होते हैं।
तो अब हम बात कर लें Wage Salary और compensation में क्या डिफरेंस है। तो आप अभी तक समझ भी गए होंगे कि Wage Salary और compensation में क्या डिफरेंसेस हैं। तो Wage क्या हो गया, Wage भी क्या है, मॉनेटरी पेमेंट है, लेकिन wage are paid for unskilled and semi skilled labour, non skilled employees, blue collar workers. तो यहाँ पे आपको इतना पता होना चाहिए जो Wage है वो भी क्या है, ये भी जो है आ, कोई भी एम्प्लॉय काम करता है तो उसके बदले जो उसको हम मॉनेटरी Benefit देते हैं, पैसे देते हैं, अमाउंट पे करते हैं, वो भी Wage कहलाता है। लेकिन आ, किस टाइप के लोगों को पे किया जाता है, unskilled, semi skilled labour, non skilled labour या फिर ब्लू कॉलर वर्कर्स जो होते हैं उनको जब आप पेमेंट करते हो तो वो Wage कहलाता है। वहीं पर जब वही पैसा जो है आप किसी वाइट कॉलर एम्प्लॉय को, ऑफिस वर्कर को, मैनेजमेंट को या फिर स्किल्ड लेबर को आप पे करते हो मंथली बेसिस पे, ईयरली बेसिस पे, तो उसको हम सैलरी कहते हैं। क्लियर, Wage और सैलरी आपको क्लियर होगा। अब बात कर लें compensation की, तो compensation क्या हो गया, compensation में आपका जो Wage और सैलरी होता है वो तो इंक्लूड होता है, साथ ही साथ इसके अलावा अदर बेनिफिट्स भी हैं जो है वो एम्प्लॉयज़ को दिए जाते हैं, मॉनेटरी और नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स दिए जाते हैं, तो वो चीज़ compensation कहलाता है। तो compensation include wages plus other allowances, जैसे कि टीए हो गया, ट्रैवलिंग अलाउंस, डीए हो गया, डीएनएस अलाउंस, एलटीए हो गया, लीव ट्रैवल अलाउंस। यानी कि यहाँ पे Wage और सैलरी के अलावा आपको और भी बेनिफिट्स होते हैं, अलाउंसेज होते हैं जो कि
इंस्टीट्यूशंस या फिर ऑर्गेनाइजेशन आपको प्रोवाइड करती है, तो वो चीज़ compensation कहलाती है। यानी कि आप जो है किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हो तो ओवरऑल आपके ऊपर जो कंपनी है वो कितना पैसा लगा रही है, आपको सैलरी के अलावा और क्या क्या बेनिफिट्स दे रही है, आपको और क्या क्या जो है अलाउंसेस दे रही है, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, compensation कहलाती है। Wish you all the best, keep watching.